सो हे व्हाट्सअप मेरी जान, कैसे हो आप सभी लोग? सो गाइस उम्मीद करता हूँ मैं आप लोग सब अच्छे होंगे। सो गाइस आज के इस वीडियो में कुछ इस टाइप का CB Photo Editing सिखाने वाला हूँ, जो कि आप लोग बहुत दिनों से कमेंट कर रहे थे कि भाई अपने चैनल पर कोई ऐसा वीडियो डालो जिसे देखकर हम अपने फ़ोटो को बहुत ही आसानी से CB editing कर सकें। तो गाइस फाइनली मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आ चुका हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। अगर आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेते हो तो आज ही आप लोग CB editing के मास्टर बन जाएंगे। तो गाइस अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, भाई लोग यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपनी मोबाइल की होम स्क्रीन पर। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो before and after, before and after. तो गाइस सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने फ़ोटो को शेयर कर लेना है Snapseed एप्लीकेशन के अंदर। और फोटो को शेयर करने के बाद आपको टूल्स वाले आइकन पर क्लिक करना है। और गाइस जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है ब्लैक एंड वाइट, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। और गाइस जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर नीचे की साइड में कुछ फिल्टर आपको दिखेंगे ब्लैक कलर में, तो आपको जो है डार्क कलर को सिलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद आपको ब्राइटनेस को डिक्रीज करके जीरो कर देना है और फिर आपको राइट के ऑप्शन पर क्लिक करके इसे राइट कर लेना है। इतना करने के बाद जो है यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है शेयर के बगल में एरो के निशान का, तो इस पर आपको क्लिक करना है और व्यू एडिट पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको ब्लैक एंड व्हाइट पर क्लिक करना है और इस ब्रश को सिलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद अपने फ़ोटो को जूम करना है और जो आपका पीछे का बैकग्राउंड है उस पर कुछ इस तरीके से अप्लाई करना है, ठीक है। तो बिना देर किए हम वीडियो को कर लेते हैं फास्ट। सो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से अप्लाई कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से इसे इरेज कर लिया है। तो गाइस इतना करने के बाद आपको यहाँ से राइट के ऑप्शन पर क्लिक करके इसे राइट कर लेना है। और गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं before and after, before and after. तो गाइस इतना करने के बाद जो है यहाँ से आपको एक बैक का ऑप्शन मिलता है, तो इस पर आपको क्लिक करना है और बैक आ जाना है। और फिर आपको टूल्स वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आपको डबल एक्स पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको प्लस का आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको एक रेड कलर को सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइस रेड कलर को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ से डन कर देना है और फिर आपको यहाँ पर जो है एरो के निशान पर क्लिक करना है और फिर आपको व्यू एडिट पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको डबल एक्स पर क्लिक करना है और इस ब्रश को सिलेक्ट कर लेना है। और इतना करने के बाद अपने फ़ोटो को जूम करना है कुछ इस तरीके से। और जो अपना आपका कपड़ा होगा, आपकी शर्ट हो, कमीज हो, कुछ भी हो, तो उसको कुछ इस तरीके से अप्लाई करना है, ठीक है। बहुत ही प्यार से अप्लाई करना है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो आपका कपड़ा होगा जो भी होगा तो उसका कलर चेंज हो जाएगा बहुत ही आसान तरीके से। तो गाइस यहाँ पर बहुत ही आराम आराम से इरेज करना है, बहुत ही प्यार से, ठीक है। तो बिना देर किए हम वीडियो को फास्ट कर लेते हैं।
सो फ्रेंड्स आपको कुछ इस तरीके से अप्लाई कर लेना है अपने कपड़े पर, तो आपका यहाँ पर कपड़ा कुछ इस तरीके का बन जाएगा। तो गाइस अब आपको यहाँ से डन के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ से डन कर लेना है। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो before and after, before and after. तो गाइस इतना करने के बाद आपको यहाँ से बैक कर देना है और फिर आपको टूल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है ये वाला, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है और फिर आपको टूल्स वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद अपने फ़ोटो को जूम करना है और जहाँ पर भी आपका फेस का ब्लैक आ रहा है तो वहाँ पर अपने फिंगर को रख देना है और दोनों फिंगर लगाकर जूम आउट करना है, ठीक है, उसे छोटा करना है कुछ इस तरीके से। और गाइस यहाँ पर जो है आपको ब्राइटनेस को डिक्रीज करके प्लस उनतालीस कर देना है और फिर ऊपर स्क्रॉल करना है और कॉन्ट्रास्ट को माइनस डिक्रीज करके चालीस कर देना है, फिर ऊपर स्क्रॉल करना है और सैचुरेशन को डिक्रीज करके प्लस छत्तीस कर देना है, फिर ऊपर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर जो है थोड़ा सा इसे डिक्रीज करके प्लस पच्चीस कर देना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ से राइट कर देना है और फिर आपको टूल्स पर क्लिक करना है और उसी ऑप्शन पर दोबारा क्लिक कर देना है और फिर आपको जहाँ पर भी ब्लैक आ रहा है वहीं पर आपको कुछ इस तरीके से अप्लाई करना है, ठीक है, ताकि देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा आपका फेस। सो गाइस कुछ इस तरीके से अप्लाई कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हो before and after, before and after. तो गाइस इतना आपको कर लेना है और फिर आपको यहाँ पर टूल्स पर दोबारा क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन मिलेगा लेंस ब्लर का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है और इसे दोनों फिंगर लगाकर कुछ इस तरीके से बगल में रख देना है। और गाइस यहाँ पर जो है अपने फ़ोटो के हिसाब से ब्लर को थोड़ा ज़्यादा कर सकते हो, अपनी आपकी मर्जी है। तो यहाँ पर जो है मैं प्लस अड़तालीस करता हूँ और फिर आपको ऊपर स्क्रॉल करना है और इसको भी हल्का सा डिक्रीज कर देना है, ठीक है, विगनेट को। इतना करने के बाद आपको यहाँ से डन करना है और फिर आपको एरो के निशान पर क्लिक करना है और व्यू एडिट पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको लेंस ब्लर पर क्लिक करके इस ब्रश को सिलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद जो है अपने फ़ोटो को जूम करना है और कुछ इस तरीके से बैकग्राउंड पर अप्लाई करना है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ बैकग्राउंड पर। तो बहुत ही आराम आराम से बैकग्राउंड पर अप्लाई करना है। तो जो आपका बैकग्राउंड होगा यहाँ पर जो है डी एस एल आर बन जाएगा, बिल्कुल D S L R C B editing बिल्कुल। तो आपको बहुत ही आराम आराम से अप्लाई करना है गाइस, बहुत ही प्यार से। तो यहाँ पर जो है मैं बिना देर किए वीडियो को फास्ट कर देता हूँ। तो गाइस कुछ इस तरीके से अप्लाई कर लेना है और गाइस फिर आपको जो है यहाँ पर जो है 75 करना है, ठीक है, 75 कर देना है। इतना करने के बाद जो है अपने फेस को जूम करना है और जो यहाँ पर जो कुछ आ रहा है तो इसको कुछ इस तरीके से रिमूव करना है ताकि देखने में अच्छा लगे, ठीक है।
तो गाइस कुछ इस तरीके से अप्लाई कर लेना है और जो आपका फ़ोटो होगा यहाँ पर कुछ इस तरीके का बन जाएगा। तो गाइस इतना करने के बाद आपको यहाँ से डन करना है और फिर आपको जो है टूल्स वाले आइकन पर दोबारा क्लिक करना है और डबल एक्स पर क्लिक कर देना है और प्लस के आइकन पर क्लिक करके यहाँ से आपको एक स्टिकर को यूज करना है, ठीक है। यहाँ से सिलेक्ट करना है, तो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो जा करके डाउनलोड कर लेना। तो गाइस यहाँ पर ये बल्ब का स्टिकर है, तो इसे कुछ इस तरीके से यहाँ पर एडजस्ट करना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो अच्छे से एडजस्ट कर देना है और इतना करने के बाद आपको इस वाले आइकन पर दोबारा क्लिक करना है यहाँ पर और यहाँ पर जो है सॉफ्ट लाइट कर देना है, ठीक है, लाइट कर देना है। इतना करने के बाद आपको डन कर देना है यहाँ से और फिर आपको टूल्स पर क्लिक करना है और फिर आपको डबल एक्स रोल पर दोबारा क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको प्लस का आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको एक और स्टिकर को सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइस जो भी यहाँ पर मैं स्टिकर यूज कर रहा हूँ उन सब का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप जा कर के डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पर यह है कुछ इस तरीके का, तो इसे साइड में रख देना है, ठीक है, कुछ इस टाइप से। इतना करने के बाद आपको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ से राइट करना है और एरो के निशान पर क्लिक करना है और व्यू एडिट पर क्लिक करके और डबल एक्स पर क्लिक करके इस ब्रश को सिलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलता है सर्कल वाला, तो इस पर क्लिक करके आपको जो आपके मतलब बॉडी पर आ रहा है उसको कुछ इस तरीके से रिमूव कर देना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ से डन कर देना है और फिर आपको दोबारा टूल्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन मिलता है लेंस ब्लर का, तो इस पर आपको दोबारा क्लिक करना है और फिर आपको जो है इसे जूम आउट करके कुछ इस तरीके से साइड में रख देना है और यहाँ पर ब्लर को थोड़ा सा कम कर देना है, इसको रखना है प्लस तेईस। इतना करने के बाद ऊपर स्क्रॉल करना है और विग्नेट को माइनस कर देना है और फिर आपको डन के ऑप्शन पर क्लिक करके इसे डन कर देना है और फिर आपको शेयर वाले ऑप्शन के बराबर में एरो के निशान पर क्लिक करना है और व्यू एडिट पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको लेंस ब्लर पर क्लिक करके इस ब्रश को सिलेक्ट कर लेना है और गाइस फिर अपने फेस को जूम करना है कुछ इस तरीके से और अप्लाई करना है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो गाइस जैसे आप अपने फेस पे अप्लाई करोगे, खाली फेस पे अप्लाई करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप अपने फेस पे अप्लाई करोगे तो यहाँ पर आपका फेस बहुत ही अच्छी तरीके से उत्तम तरीके से बन जाएगा। तो यहाँ पर जो है मैं इस वीडियो को जल्दी से फास्ट कर लेता हूँ ताकि ये वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो गाइस इतना आपको कर लेना है और जो आपका फेस होगा यहाँ पर कुछ इस तरीके का बन जाएगा फुल एचडी हाई क्वालिटी में। तो गाइस इतना करने के बाद आपको यहाँ से राइट कर देना है और फिर आपको यहाँ से बैक आ जाना है और फिर आपको यहाँ पर टूल्स वाले आइकन पर क्लिक करना है और डबल एक्सपोर्ट पर क्लिक करना है और प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ से आपको एक रिंग लाइट को सिलेक्ट कर लेना है और गाइस इसको कुछ इस तरीके से यहाँ पर एडजस्ट करना है बहुत ही अच्छी तरीके से। इतना करने के बाद आपको इस वाले आइकन पर क्लिक करना है और आपको लाइट कर देना है और फिर आपको ब्लर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इस लाइन को थोड़ा सा माइनस कर देना है। तो गाइस इतना आपको फ्रेंड्स कर लेना है और गाइस आपका जो फोटो होगा यहाँ पर कुछ इस टाइप का बनकर तैयार हो जाएगा। तो गाइस अब हम अपने जो ये पत्ती दिख रही है इनका कलर चेंज करने वाले हैं। तो गाइस इसके लिए आपको करना क्या है, शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसे शेयर कर लेना है लाइटरूम मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर। तो गाइस फोटो को शेयर करने के बाद ऊपर से स्क्रॉल करना है और यहाँ पर एक नोटिफिकेशन मिलेगा लाइटरूम का, तो इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। और गाइस जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये सीधा लाइटरूम ऐप के अंदर आपको लेकर चला जाएगा। तो आपको अलाउ फोटो पर क्लिक करना है और जो आपने फोटो शेयर किया है उस फोटो को सिलेक्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर लिया है, आप लोग देख सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको नीचे की साइड आ जाना है, यहाँ पर आपको कुछ एडिटिंग के ऑप्शंस मिलेंगे। तो आपको सबसे पहले लाइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर ब्लैक्स को डिक्रीज करके माइनस सत्ताईस कर देना है और वाश को डिक्रीज करके माइनस इकतीस कर देना है और शैडो को डिक्रीज करके प्लस तीस कर देना है और हाईलाइट को डिक्रीज करके प्लस सत्ताईस कर देना है और कॉन्ट्रास्ट को डिक्रीज करके प्लस पाँच कर देना है। और गाइस इतना करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है कलर वाला, तो इस पर आपको सिंपल सा क्लिक करना है। और गाइस यहाँ पर जो है एक ऑप्शन मिलता है मिक्स टूल का ग्रेडिंग के बराबर में, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। और गाइस जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका रेड कलर सिलेक्ट मिलेगा। और गाइस यहाँ पर सैचुरेशन को डिक्रीज करके प्लस उनतालीस कर देना है और फिर आपको यहाँ पर ऑरेंज कलर को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर सैचुरेशन को डिक्रीज करके माइनस सोलह कर देना है और ल्यूमिनेंस को डिक्रीज करके प्लस पंद्रह कर देना है। और फिर आपको येलो कलर को सिलेक्ट करना है और सैचुरेशन को डिक्रीज करके प्लस हंड्रेड कर देना है। और फिर आपको ग्रीन कलर को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर भी आपको सैचुरेशन को डिक्रीज करके प्लस हंड्रेड कर देना है। और जो हैव वाली लाइन है अगर आप लोग उसे आगे पीछे करोगे तो यहाँ पर आपके जो ये पत्ती हैं इनका कलर चेंज होगा, यानी कि अगर आपका बैकग्राउंड होगा तो उसका कलर चेंज होगा। तो यहाँ पर जो है मैं ग्रीन कलर को रख लेता हूँ, तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। तो गाइस इतना करने के बाद आपको यहाँ से डन कर देना होगा और गाइस जो आपका फोटो है यहाँ पर बनकर तैयार हो जाएगा। तो गाइस अब आपको करना क्या है, इसे गैलरी में सेव करना है। तो शेयर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो है सेव कॉपी टू डिवाइस कर देना है। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस आज के इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।